Dave Next Level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। हम डिस्कस करने वाले हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर्स FL Studio 21 के, जो डेफिनेटली आपका workflow तो तेज़ करेंगे ही, साथ ही साथ अरेंजिंग और मिक्सिंग के दौरान बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। सबसे पहले फीचर की हम बात करने वाले हैं। आप देख सकते हैं कभी-कभी प्रोडक्शन के दौरान हम गलती से ग्रिड के आगे या पीछे कुछ अरेंज कर देते हैं, फिर चलते हुए प्रोजेक्ट में हमें पता लगता है कि टेम्पो का इशू है, कहां कहां पर हो गया, तो अकेले अकेले पकड़ के 4 या 5 मिनट के सॉन्ग के अंदर हम बार बार पकड़ेंगे, उसको लाइन पे करेंगे, जैसे हैट लाइन पर लानी है, किक लाइन के ऊपर लानी है, बहुत मुश्किल होगा। तो उसके लिए क्या करना है, ये देखिए, जैसे ये ऑफ टेम्पो है, मैं इसे सिलेक्ट नहीं कर रहा, ये 3-4 सेक्शन ऑफ टेम्पो है। कंट्रोल प्रेस किया, इसको सिलेक्ट किया और मैं प्रेस करूंगा शिफ्ट क्यू। शिफ्ट क्यू, देखिए कितना ही आसान था, अपने आप वो लाइन के ऊपर आ गया। जिसे मैंने सिलेक्ट नहीं किया था वो नहीं आया। कंट्रोल प्रेस करते हैं, सिलेक्ट किया, शिफ्ट क्यू, कितना ही आसान, पूरी की पूरी जो लूप है वो एकदम सही टाइम पर बैठ गई। अब नेक्स्ट फीचर बहुत ही अच्छा आया है। कभी-कभी जो बेस लाइन है या कुछ है, मान लीजिए मैंने एक यहाँ पर बेस नोट रखा है और मैं यहाँ से इसे कट करता हूँ, तो आपको यहाँ पर कुछ क्लिकिंग साउंड या कुछ ना कुछ इस तरह की चीजें सुनेंगी जो आपको डिस्टर्ब कर रही हैं या ऊपर या नीचे वाली ट्रैक्स को परेशान कर रही हैं। मैं क्या चाहता हूं कि वो क्लिक है डी क्लिक हो जाए, तो यहां मैं जाऊंगा, ये तीन जो हमें सेक्शन दिखते हैं ये मेरे फोकस पॉइंट्स हैं, ऑडियो क्लिप फोकस, ऑटोमेशन या फिर मेरा पैटर्न। तो मैं यहां पर जाता हूं ऑडियो, और इसके नीचे यहां पर अगर आपको जो ये नजर आ रहा है आइकॉन, जिसको आप हिंट पैनल में पढ़ सकते हैं, शो फेड एडिटिंग कंट्रोल्स, इस पे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा, ये देखिए वो ऑन हो गया। मैं किसी के भी ऊपर जाता हूं तो मुझे इस तरह से दिखने शुरू हो जाते हैं। तो यहां पर जो भी क्लिक था मैं पकड़ूंगा और हल्का सा यहां से मैं ये कर सकता हूं, किसी को भी यहां पकड़ूंगा, मैं इसका ट्रांसिएंट जो है थोड़ा शेप कर दिया, फेड इन फेड आउट मैं यहां से कर सकता हूं। दूसरा इसका फायदा क्या है कि जब मैं स्लाइस टूल लेता हूं और अलग-अलग सेक्शंस में मैंने कुछ ना कुछ मान लीजिए स्लाइस कर रखा है, चाहे वोकल है चाहे कुछ है, तो किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन को मैं पकड़ के उसका जो गेन है मैं कम या ज्यादा कर सकता हूं अपने टेस्ट के हिसाब से, या फिर मिक्सिंग के दौरान या प्रोडक्शन के दौरान जैसा भी मुझे लग रहा हो। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टूल है यहां पर जो नया आया है 21 में, शो फेड एडिटिंग कंट्रोल्स। इसके बाद हम जाते हैं पियानो रोल के अंदर। आपको ये पूरे का पूरा सेक्शन जो बना दिया है, बाद में सिंगर ने कहा कि इसका सुर ऊपर या नीचे करना है, बहुत ही आसान, कंट्रोल प्रेस किया, सबको सिलेक्ट किया, शिफ्ट प्रेस करेंगे और अपने कीबोर्ड पे अप डायरेक्शन पे क्लिक करेंगे, तो ये देखिए ये जी पर चला गया है, जी शार्प, एक एक नोट पूरे का पूरा एक एक सेमीटोन ये ऊपर या नीचे कर सकते हैं। अप डायरेक्शन डाउन डायरेक्शन मैंने शिफ्ट प्रेस करके रखा हुआ है। और अगर आप पूरे का पूरा ऑक्टेव अप या डाउन करना चाहते हैं तो शिफ्ट की जगह आप प्रेस करेंगे कंट्रोल, मैक वाले प्रेस करेंगे कमांड। मैंने कंट्रोल प्रेस किया, डाउन एरो, ये देखिए फोर्थ, ए शार्प फाइव, A sharp six, A sharp seven, पूरे का पूरा ऑक्टेव अप या डाउन, और शिफ्ट प्रेस करके एक एक सेमीटोन ऊपर या नीचे जो है इसके सुर हम चेंज कर सकते हैं। पर इससे क्या हुआ कि अकेले अकेले पैटर्न के अंदर जो भी आपने नोट्स लगा रखे हैं उसके सुर आप ऊपर या नीचे कर रहे हैं। मैं चाहता हूं जितने भी पैटर्न हैं उनका एक साथ ही हो जाए, बहुत ही आसान। मैं बाहर आता हूं प्लेलिस्ट में, यहां पर जितने भी मैंने यूज किए हैं, पहले वाले को सिलेक्ट किया, शिफ्ट प्रेस किया, लास्ट वाले को क्लिक किया, सभी के सभी एक साथ सिलेक्ट हो गए। नाइस। राइट क्लिक किया और यहां पर मेरे पास है ट्रांसपोज, मैं इस पर क्लिक करूंगा। अगर आप यहां पर कोई भी नंबर प्रेस करते हैं, लेट्स से 5, तो ये जितने भी हैं सभी के सभी 5 सेमीटोन ऊपर चले जाएंगे। और अगर आप करते हैं माइनस फाइव तो ये 5 नीचे आ जाएंगे। बहुत ही आसान, जितने भी आपको सुर ऊपर या नीचे करने हैं पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को बहुत ही आसानी से हो जाता है। लेट से मैं जाता हूं माइनस सिक्स, एंटर, तो आप इसमें से डबल क्लिक करके देखते हैं ये सी के ऊपर आ गया है, राइट। मैं वापस जाता हूं, अकेला भी कर सकते हैं या फिर शिफ्ट प्रेस करके सबको भी सिलेक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। चलिए मैं अकेले को करता हूं, राइट क्लिक करता हूं, ट्रांसपोज पे जाता हूं और मैंने कहा 7, एंटर। देखते हैं वो सी से देखिए 7 ऊपर चला गया, जी पर जा चुका है। नाइस, इजी। इसके बाद हम चलते हैं मेरे मिक्सर चैनल की ओर। यहाँ पर अलग-अलग मिक्सर चैनल दिख रहे हैं जिनके ऊपर अलग-अलग यहाँ पर हमने इफेक्ट्स लगा रखे हैं। चलिए मैं जाता हूँ घुंघरू, फिफ्टींथ नंबर पे है, राइट। ये जो नीचे हम देख रहे हैं बस, ऑक्स या सेंट जो भी है, इस पे अभी गौर मत कीजिएगा, उसके लिए अलग लेक्चर है, राइट। तो 15 नंबर के चैनल के अंदर थोड़ी सी मैंने पैनिंग कर रखी है, राइट साइड घुंघरू है और 3-4 यहाँ पर पैचर, लिमिटर, रिवर्ब, डिले और भी बहुत सारे आपने इफेक्ट्स लगा रखे हैं। आप चाहते हो ये बिल्कुल डिफॉल्ट हो जाए तो आप क्या करेंगे, राइट क्लिक इसे रीसेट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे इसे रीसेट कर देंगे, फिर इसे वहां से पकड़ेंगे और बार-बार डिलीट करते जाएंगे। काफी लंबा प्रोजेक्ट है। मैं क्या करने वाला हूं, यहां जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, फाइल, फाइल से हम जाएंगे डिफॉल्ट, क्लिक करेंगे और ये देखिए सब कुछ रीसेट हो गया। पूरे का पूरा जो यहाँ पे मेरी चेन थी रीसेट हो गई। नाइस, इजी। इसके बाद हम चलते हैं मेरी चॉप ऑडियो, एक बहुत ही ब्यूटीफुल तरीका है। चलिए मैं यहाँ से एक लूप लेता हूं, यहां मैंने रखी, मैं इसे चॉप करना चाहता हूं, राइट। तो एक तरीका तो है कि यहां से मैं जाता हूं स्लाइस और मैं यहां पर शिफ्ट प्रेस करके जहां जहां भी क्लिक करता जाऊंगा ये चॉप होता जाता है। कंट्रोल जेड, अंडू हो गया। मैं चाहता हूं बिल्कुल परफेक्टली वो चॉप हो जाए, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं पेंट टूल लेता हूं, यहां टॉप लेफ्ट पे जाऊंगा तो ये हाथ बना हुआ आ जाता है, राइट। इस पे क्लिक किया, यहां गए चॉप।
अब चॉप के नीचे आप देखेंगे टाइम बेस्ड है, रिपीटिंग है और भी बहुत सारे यहाँ पर हमें अलग अलग दे रखे हैं। मैं टाइम बेस्ड के अंदर जाता हूं तो chop in bars, chop in beats, half beats, quarter, eight, sixteen, thirty second. अब ये क्या चीज़ है, हमने पहले भी पढ़ा है। थर्टी टू से थर्टी थ्री जो है वो एक बार है, यहाँ से थर्टी फोर तक मेरा दूसरा है, फिर थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स, ये पूरा जो है ये एक बार है, राइट। इसके अंदर मेरी चार बीट्स हैं तो ये एक बीट हुई। इस बीट के अंदर मेरे चार स्टेप हैं तो ये एक स्टेप हुआ, राइट। तो मैं चाहता हूं ये बार्स में हो जाए, मैं यहाँ क्लिक करता हूं, चॉप में जाता हूं, टाइम बेस में जाता हूं, चॉप इन बार्स क्लिक किया तो वो चॉप ही नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि एक बार से छोटा ही है, ठीक है। तो मुझे बीट्स में करना है, यहाँ क्लिक किया, चॉप किया, टाइम बेस्ड बीट्स, तो ये देखिए एक दो, ये अपने आप चॉप हो गया। तो जितनी भी लंबी वो होगी बहुत ही आसानी के साथ वो चॉप हो जाएगी। इसके बाद हम बात करेंगे मेरे टाइम सिग्नेचर की। 90 टू 95% सॉन्ग जो हम दुनिया में सुनते हैं फोर बाय फोर के ऊपर ही होते हैं, लेकिन कभी-कभी टाइम सिग्नेचर अलग भी होते हैं अगर आप म्यूजिक थ्योरी थोड़ी एडवांस पढ़ते हैं। मैं यहाँ जाऊंगा ऑप्शंस में, ऑप्शन से मैं जाता हूँ प्रोजेक्ट जर्नल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करता हूं तो आपको यहाँ पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर फोर और फोर दिख जाता है। One two three four, one two three four, simple ये गाना। लेकिन फॉर एग्जांपल हम कोई भी एक नया लेते हैं, अ, हमारे साथ श्री रघुनाथ तो किस बात की चिंता न ना ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो, तो सात काउंट हो रहे हैं। एडवांस है, आप म्यूजिक थ्योरी पढ़ते जाएंगे तो आपको टाइम सिग्नेचर्स पता लग जाएगा। जिन्होंने पहले ही पढ़ा हुआ है उनके लिए बहुत ही आसान, यहाँ क्लिक करेंगे सेवन, यहाँ क्लिक करेंगे एट, आप देख रहे हैं पीछे जो ग्रिड लाइंस है उस हिसाब से ही चेंज होनी शुरू हो जाती हैं। कैसे? मैं यहाँ जाता हूँ, एक से लेके दो, ये मेरा पूरा एक बार है। देखते हैं इसके अंदर कितनी बीट मैंने कर दी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, राइट। तो इस तरह से डिवीजन हो गई है, कितना ही आसान। आप कोई भी इस तरह के सॉन्ग्स जो भी आपका टाइम सिग्नेचर है यहाँ से चेंज कर सकते हैं, बहुत ही आसान। ऑप्शंस में जाएंगे, प्रोजेक्ट जर्नल सेटिंग्स, वापस मैं जाता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ फोर बाय फोर। अगेन देखते हैं, ये देखिए सिलेक्शन यहाँ थी, अब यहाँ हो गई। और क्या चीज बनी है, one two three four, nice. इसके बाद मान लीजिए आपने अलग-अलग साउंड्स यहाँ पर ली हैं। अब आपने चार तरह के क्रैश लिए हैं और कहीं भी अलग-अलग जगह पर आपने सॉन्ग में जो है वो प्लेस कर रखे हैं, अरेंज कर रखे हैं। फेयर इनफ। मैं यहां जाता हूं और यहां जाकर हम देखेंगे, मैं ऑल पे क्लिक करता हूं, सब कुछ यहां दिख रहा है और वो जो चार हैं वो हमें वहां पर दिख रहे हैं, राइट। आप चाहें तो यहां से भी आप मिक्सर चैनल असाइन कर सकते हैं। इनको सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल एल करेंगे तो भी हो जाता है। यहां मैं क्या करने वाला हूं, बहुत ही आसान, देखिए माउस से वन टू थ्री फोर ये चारों को मैंने सिलेक्ट किया और मैं प्रेस करने वाला हूं ऑल्ट जी।
जैसे ही मैंने प्रेस किया यहाँ पर यह आ गया कि आप उसका नाम देना चाहते हैं। जी हाँ, क्रैश ग्रुप, एंटर। अब आप देखेंगे यहाँ जब मैं क्लिक करता हूँ ऑल, तो सब दिखना शुरू हो जाते हैं, ऑटोमेशन, ऑटोमेशन दिखनी शुरू हो जाती है। और जब मैं करता हूँ क्रैश ग्रुप तो वो वाला ग्रुप दिख जाएगा जहाँ सिर्फ क्रैश है। उसी तरह से मेरे ड्रम का अलग ग्रुप हो जाएगा, बेस के अलग ग्रुप हो जाएगा, वोकल चेन्स बना रखी हैं, पूरी की पूरी एकापेला बना रखी हैं, तो उसका एक अलग ग्रुप हो जाएगा। तो इस तरह से हम ग्रुपिंग कर सकते हैं। इसी के साथ मान लीजिए कि आपने कुछ वैसे ही प्ले करके देखा, मेरे पास एक ये है एफ एल कीज, और आप वैसे ही सोच रहे थे कि चलिए कुछ मैं इंस्पिरेशन लेता हूं, तो आप कुछ प्ले कर रहे थे, राइट। और आपने कहा बहुत अच्छी मेलोडी है, मैं तो ये मेलोडी चाहता हूं। अब मैं भूल गया कि मैंने क्या प्ले किया था, रेंडमली प्ले कर दिया था, काश मुझे वो याद आ जाए। बहुत ही आसान है, आपका जो सॉफ्टवेयर है FL studio वो याद रखता है कि आपने क्या प्ले किया था। क्या करेंगे, यहां से जाएंगे टूल्स, इस पे क्लिक करेंगे, यहां नीचे जाएंगे dump score log to selected pattern, और ये बता देगा कि आपने लास्ट टू मिनट, पाँच, दस, चलिए मैं दो पे जाता हूं कि पिछले दो मिनट में मैंने क्या प्ले किया था, उस स्कोर को डंप कर दीजिए। मैंने क्लिक किया और आप देख सकते हैं इस पे आए, एग्जैक्टली वही चीज उसने जिस टेम्पो पे, जिस सुर पे मैंने उस टाइम प्ले किया था वो एग्जैक्टली आ गया। और अंत में सबसे इंपॉर्टेंट मैं हमेशा यूज करता हूं, मैं कंट्रोल प्रेस करूंगा और साथ में प्रेस करूंगा F eight. Control F eight जैसे ही मैंने प्रेस किया मेरे सामने आ जाती है प्रोजेक्ट पिकर विंडो। अब इसके अंदर मैंने जहां जहां भी पियानो रोल में जो जो प्ले किया है वो नजर आ रहा है, और जो जो भी मैंने सैंपल्स या लूप्स यूज की हैं वो भी यहां पर नजर आ जाएंगी। ये ये ये, राइट। तो कहीं भी इसे पकड़ा और मैं कहीं भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूं। कितना ही आसान, कितना ही सिंपल, पूरे का पूरा प्रोजेक्ट मुझे नजर आ जाता है कि मेरे पूरे प्रोजेक्ट के अंदर पियानो रोल में क्या-क्या चीजें प्लेस हुई हैं और सैंपल्स में क्या-क्या चीजें प्लेस हुई हैं। आशा करता हूं इस लेक्चर से आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल है, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Dev next level.